हलो फ्रेंड, निटिंग डिजाइन में ये देखे, प्यारा सा टू कलर का यहां पे टॉप बना हुआ है, इस डिजाइन को आप किसी भी जगह यूज़ कर सकते हैं, स्वेटर में, कार्डिगन पे, जैकेट पे, किसी भी जगह अप्लाई करिए, बहुत ही खुबसवत हमारी प्यारी सी ये डिजाइन है, तो आज के वीडियो में हम इस डिजाइन को बनाना सीखेंगे, कि ये डिजाइन हमारी कैसे बनेगी, ये देखे, इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें 14 14 के मल्टिपल फंदे चाहिए, तो यहां पे मैंने 14 के मल्टिपल 28 फंदे लिए हैं, ज और इसके बाद जिस कलर से आप बॉर्टर बनाए हैं बीस कलर उससे हम बनाएंगे ये वन टू थ्री पूर पाइब शिक्स तो अब इसे ही ड्रो वन में बार बार रिपीट करेंगे ये एक हम बाइट से बनाएंगे और शिक्स फंदे ब्लू के वन टू थ्री फोर पाइब शिक्स तो इसी तरह इस पूरी ड्रो को रिपीट करेंगे ये देखें रो नमबा टू जिसमें ब्लू के लर से वन टू थ्री फोर पंदे हमारे ब्लू के फॉर पाइब हमारे वाइट वन टू थ्री फोर पंदे ब्लू के और ये वाइट को वन वाइट तब हम फॉर ब्लू से लेकर वन वाइट तक की डिजाईन पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे ये देखेंगे अब हम row number 3 पे आगे हैं जिसमें white color से 1, 2 हमारे white से 1, 2 blue color अब white color से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 पंदे हमारे ये white के होगे 1, 2 पंदे ये blue और 1 white तो अब हम 2 white से लेकर 1 white तक की design को पूरी row में बार बार repeat करेंगे ये देखें row 3 मैंने एक पर और repeat कर लिया है तो बीच में हमारी यहां 3 पंदे जो हैं वो white के होगे ये देखें रो नमबर 4 जिसमें 1 white 1, 2, 3, 4 पंदे blue के 1, 2, 3 हमारे white होगे 1, 2, 3, 4 blue 1, 2 हमारे white के तो अब हम 1 white से लेकर 2 white तक की design को पूरी row में बार बार repeat करेंगे ये हमारी row नमबर 5 जिसमें 1, 2, 3 हमारे white 1, 2 blue 1, 2, 3, 4 5 हमारे ये white से होगे 1, 2 हमारे blue अब हमारा white कलर से 1, 2 फंदे white के अब इसे ही हम फिर repeat करेंगे देखिए अब हम 3 white से repeat कर रहे हैं 1, 2, 3 white 1, 2 blue 1, 2, 3, 4 55 वाइट 1, 2 blue और 2 हमारे white से तो ये देखिए ये इस तरह से हमारे ये design बन गई ये देखिए row number 6 जिसमें white कलर से 1, 2 हमारे white से 1, 2, 3, 4 हमारे ये blue से होगे 1 white 1, 2, 3, 4 फंते हमारे blue 1, 2, 3 हमारे white तो 2 white से लेकर 3 white तक की design हम पुरी row में बार बार repeat करेंगे ये हमारी row number 7 जिसमें 1, 2, 3, 4 फंते हमारे ये white के होगे 1, 2 फंते blue 1, 2, 3 हमारे white 1, 2 blue 1, 2, 3 हमारे white से अब देखें इस 4 white से लेकर के 3 white तक की design हम पुरी row में repeat करेंगे इदे अब हम row number 8 पे हैं जिसमें 1, 2, 3, 4 फंते white 1, 2 blue 1, 2 हमारे blue से 1, 2, 3, 4, 5 फंते white तो 4 white से 5 white तक की design हम पूरी row में repeat करेंगे यह देखें row number 8 तक मेरे design इस तरह से यह दिख रही हैं अब हम row number 9 पे हैं तो इसमें भी white को हमें white से करना है यह 1, 2, 3, 4, 5 हमारे यह white से हो गए blue को blue से करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 हमारे blue से 1, 2, 3, 4 फंते white तो 5 white से 4 white तक की हम design repeat करेंगे यह देखें जब मैंने इनी फंतों को repeat किया है तो बीच में हमाई पास यह white के 9 फंते हो गए हैं यह देखें row number 10 इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6 फंते white और 1 blue अब इसे हमें पूरी row में repeat करना है यह 1, 2, 3, 4, 5, 6 हमारे white और 1 blue फिर 6 white, 1 blue इस तरह से यह पूरी row हमारी बनेगी तो हमारे यह 6 white हो गए और यह 1 blue फिर side में 6 white, 1 blue यह हमारी row number 11 इसमें 1, 2, 3 फंते white 1, 2, 3, 4 हमारे यह white से हो गए यह 3 हमारे blue से हैं यह blue को एक blue करेंगे 1, 2, 3, 4 फंते हमारे यह white होगे 1, 2 blue अब 3 blue से लेकर 2 blue तक की design हम पूरी row में repeat करेंगे यह हमारी row number 12 जिसमें 1, 2, 3 फंते blue के 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 फंते हमारे blue के तो 3 blue से 4 blue तक की design हम repeat करेंगे यह देखे, row ट्वल तक हमारी यह design इस तरह से यह दिख रही है अब हम row number 13 पे हैं जिसमें शुरू में blue कलर से 1, 2 हमारे blue अब हमारा यहाँ पे white 1, 2, 3, 4 फंते white 1, 2, 3 हमारे blue से 1, 2, 3, 4 फंते white और 1 हमारा blue तब हम 2 blue से लेकर 1 blue तक की design पूरी row में repeat करेंगे अब हम row number 14 पे हैं जिसमें 1, 2 हमारे blue से 1, 2 white 1, 2, 3, 4 फंते blue 1, 2 white 1, 2, 3 हमारे blue से तो 2 blue से लेकर इस 3 blue तक की design हम पूरी row में repeat करेंगे ये दिखें row number 15 जिसमें एक हमारा blue color रहेगा अब हम white से 1, 2, 3, 4 फंते white 1, 2, 3, 4 हमारे blue से 1, 2, 3, 4 हमारे white तो 1 blue से 4 white तक की design हमें repeat करनी है ये देखें row number 16 जिसमें पहले एक हमारा blue color रहेगा 1, 1, 2 white 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 पंते हमारे ये blue के 1, 2 white 1, 2 हमारे blue से तो 1 blue से 2 blue तक की design हमें repeat करना है ये देखें row number 17 जिसमें हमें एक blue से करना है ये 1, 2 फंते white 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 पंते हमारे blue के होके 1, 2 हमारे white से तो 1 blue से लेकर 2 white तक की design को हमें repeat करना है ये हमारी row number 18 जिसमें 1, 2 हमारे white 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये 9 पंते हमारे blue के होके 1, 2, 3 फंते white के अब हम 2 white से लेकर 3 white तक की design को पूरी row में repeat करेंगे ये देखें row 18 तक मेरी ये एक design बन करके तयार हो गई है अब हम row number 1 से लेकर के row number 18 तक की जो design को बार बर repeat करेंगे तो ये sweater में जो design बनी है वो पूरी clear बन करके आपको दिखाई देगी तो इस तरह से ये मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करेगा सबस्क्राइब करेगा और कमेंट करके बताएगा कि ये design आपको कैसी लगी तो आएए इस design का हम craft और sweater दोनों ही देखें